तो यार एक और नया दिन, एक और नई गाड़ी, ये है भाई मर्सिडीज़ की जी एल ए दो सौ। अब ये गाड़ी है तो भाई बहुत पुराना मॉडल, मतलब 14-15 के आसपास का, बट ओनर जो है ना इस गाड़ी के, उन्होंने 2019 में लिया और भाई इतनी सस्ती ली है ना कि आप सोचोगे यार ये जो लग्जरी गाड़ियाँ होती है इनके रेट इतनी जल्दी कैसे टूट जाते हैं। तो सारी इस गाड़ी के बारे में बात करेंगे, इस गाड़ी के ओनर जो कि के है भाई फ्रॉम दिल्ली।
क्रिश गर्ग from in यस।
तो भाई थोड़ा सा शर्मा रहे हैं वीडियो में, मैंने कहा कुछ करना थोड़ी है, अपनी गाड़ी का ही बताना है। तो भाई ये बताओ एग्जैक्ट कब की गाड़ी है, आपने कब ली, कितने की ली?
ये है दो 2015 मॉडल है, ये हमने ली थी 2020 में, मार्च के महीने में, और ये हमने ली थी सिक्सटीन फिफ्टीन लैक्स की।
हाँ ठीक है, 16 लाख रुपए की। और ये नई कितने की थी 2019 में?
हाँ सोलह पन उन्नीस में नहीं, आ उन्नीस में थी ये पैंतालीस पैंतालीस की थी।
हाँ बताओ भाई सब 45 लाख की ऑन रोड जो गाड़ी है वो 16 लाख रुपए की मिल गई, सिर्फ चार साल चली हुई।
हाँ।
कितने हज़ार किलोमीटर चली हुई थी?
ये हमने ली थी इक्कीस हज़ार ड्रिवन थी तब, अभी पचास नहीं, अभी साठ हज़ार ड्रिवन होने वाली है।
हाँ मतलब चालीस हज़ार आप चला चुके हो, मतलब इक्कीस हज़ार गाड़ी सिर्फ चली है भाई, और रेट जो है वो बहुत ज़्यादा टूट गए है।
हाँ एक
कुछ एक्सीडेंटल तो नहीं थी? बिल्कुल साफ़ सुथरी गाड़ी थी।
कुछ नहीं है, साफ सुथरी गाड़ी।
कहाँ से ली?
ये पापा के फ्रेंड से ली थी,
मतलब कोई डीलर थे या शोरूम से ली थी उनके पास?
डीलर नहीं थे, अब पापा को भी बंदा मैं भी नहीं जानता।
अच्छा अच्छा, मतलब डायरेक्टली ली है, किसी डीलर के थ्रू नहीं।
हाँ डायरेक्ट पार्टी से ली थी।
ठीक है, तो डीएल नंबर आप देख सकते हो।
हाँ वीआईपी नंबर है नब्बे।
हाँ वही डबल ज़ीरो नाइन ज़ीरो। चलो गाड़ी के बारे में बताते हैं पहले, इससे पहले कौन सी गाड़ी यूज़ करते थे?
इससे पहले हम यूज़ करते थे किया सेल्टोस जीटी लाइन, और फिर वो थोड़ी एवरेज एवरेज की दिक्कत थी उसमें, तो वो बेच के ये ले ली।
किया कौन सी? सेल्टोस। हाँ अच्छा, मतलब आप वैसे अंदाज़ा लगा रहे हो सेल्टोस भी अराउंड 15-16 लाख की गाड़ी है, नई लेने जाओगे, उसको भाई ने बेच के मर्सिडीज ले ली सेम प्राइस में, सेम ही रेट आ गया हिसाब से, आपको तो उतने की पड़ गई।
हाँ हाँ हाँ
मतलब सही चीज़ है भाई, सेल्टोस छोड़ो, अब ऐसी आप अच्छी कंडीशन में मर्सिडीज ढूंढ सकते हो। या बीएमडब्ल्यू भी आपने रिसेंटली ली थी, वो कितने की थी नई?
हाँ। वो हमने वो आज की डेट में नहीं आती है, एट्टी एट्टी समथिंग की आती है, हमने ली थी थर्टी फाइव।
हाँ फाइव सीरीज़ है ना, और आपने कितने की ली थी?
हाँ फाइव ट्वेंटी डी हमने ली थी थर्टी एट।
बताओ भाई, थर्टी एट की ली थी, अस्सी लाख वाली गाड़ी, मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बयालीस लाख रुपए सस्ती। कितने साल पुरानी?
हाँ वो थी यार उन्नीस मॉडल थी वो।
उन्नीस मॉडल, आपने इक्कीस बाईस में लिया है, मतलब तीन साल पुरानी गाड़ी हो गई।
हाँ। हाँ रिसेंट ली है अभी।
तो देख लो भाई, तीन चार साल में लग्जरी गाड़ियों के इतने ज़्यादा प्राइसेस गिर जाते हैं कि आपको पच्चीस तीस लाख रुपए, चालीस लाख रुपए सस्ती गाड़ी मिल जाती है। तो और क्या चाहिए, ये भी आप इसी तरह की ले सकते हो। मतलब सेल्टोस क्रेटा छोड़ो, अब सीधा भाई मर्सिडीज उठा के लाओ जी एल ए दो सौ।
और एवरेज भी उनसे ज़्यादा ही देती है।
ज़्यादा देती है कितने की?
हाँ ये यार देती है सिटी में पंद्रह सोलह, वो भी फुल खींच के चलाओ तो नो, निकालने पे आओ तो ये अट्ठारह उन्नीस की देती है बहुत आराम से।
अच्छा हाँ, तो लोग तो कहते हैं मर्सिडीज दो तीन की वो देती है माइलेज।
नहीं वो पेट्रोल वाली देती है, हम डीजल देते ऑटोमेटिक।
हाँ डीजल में यूज़ कर रहे हैं। मैनुअल है ये, ऑटोमेटिक है। चलो भाई फिर अंदर चलते हैं, थोड़ा सा भाई से पूछते हैं गाड़ी के फीचर्स के बारे में। आपको मैं बैक लुक भी दिखा दूँ, फ्रंट तो आपको दिखाई दिया, इस तरह की दिखती है भाई। अब ये किस कैटेगरी की गाड़ी है? ना ये एसयूवी है, ना ये सेडान है, ना ये हैचबैक टाइप लग रही है।
ये है जैसे आपको फॉर्च्यूनर वगैरह को उसमें जो आज अगर बंदा लेता तो जिसको फीचर वूचर चाहिए, ब्रांड वैल्यू चाहिए, तो वो ले सकता है।
हाँ बट साइज़ में तो बहुत डिफरेंस है, फॉर्चूनर इतनी ऊंची सी लगती है ये, बिल्कुल ना पीछे से मतलब समझ नहीं आ रहा ये हैचबैक है सीडन।
हाँ। ये ये वो है, मैं मान लो जिसको लग्जरी कार्स का शौक है उसके लिए छोटी गाड़ी है।
हाँ बट कहने को एसयूवी है ये एक तरह से, है ना, छोटी एसयूवी हो गई।
हाँ कहने को ऐसी हुई है। हाँ।
हाँ पीछे आप देख सकते हो छोटू सा मर्सिडीज का लोगो दे रखा है, GLA 200 की बैजिंग है और CDI मतलब कि अपना डीजल इंजन है ये।
हाँ।
चलो जी आज अंदर रियर वाइपर और डीफोगर मिल जाता है, ऊपर सनरूफ भी है जो आपको अंदर चल के दिखाएंगे।
हाँ।
रिक्वेस्ट सेंसर यहाँ पर नहीं दे रखा, उधर है रिक्वेस्ट सेंसर नहीं है, मतलब चाबी से ही अनलॉक लॉक होएगी।
नहीं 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 हाँ चाबी से ही होती है ये तो।
ठीक है जी, तो ये है भाई जो चीज़ आपको मतलब फॉर्चूनर में देखने को नहीं मिलती ना, वो है इंटीरियर में लग्जरी, वो आपको इस गाड़ी में मिल जाएगी। प्राइस ऑलमोस्ट देख लो फॉर्चूनर का इससे भी महंगा जाता है, है ना।
हम्म।
फॉर्चूनर से सस्ती गाड़ी है ये, भाई ने तो खैर बहुत ही सस्ती ले ली, बट वैसे नई की बात करें तो फॉर्चूनर से सस्ती है ये।
हाँ। <laughs> हाँ।
अच्छा सनरूफ खोल के आपको थोड़ी सी रोशनी ले लेते हैं क्योंकि अंधेरा हो चुका है। इस तरह से भाई दो पार्ट में इसकी सनरूफ है, एक पीछे एक ये। शीशा दोनों का ही नहीं खुलता, खुलता है ये पूरा खुलता है, दिखाना एक बार खोल के।
नहीं इसका खुलता है, पूरा नहीं खुलता, आगे खुलता है।
तो ये भाई शीशा खुल जाता है, काफ़ी बड़ी है यार ये, ह्यूज है, मतलब और भी खुलेगा इससे भी नहीं, इतना ही है ना।
हाँ। नहीं और नहीं खुलेगा।
हाँ तो फिर निकलने के लिए ज़्यादा नहीं है, बट वैसे आप देखोगे ना पीछे तक ही पूरा पैनोरामिक टाइप ही है।
पीछे इसमें पीछे बैठने में मजा आता है।
है हाँ वही है, लग्जरी इसमें है ना पीछे की साइड।
हाँ। मैं जब लाइक माउंटेन्स पे गया था तो मैं पीछे ही बैठता था।
हम्म सही है भाई। आगे बताओ भाई गाड़ी के बारे में क्या क्या अच्छा लगता है आपको?
गाड़ी के बारे में एक तो जो इसकी सेगमेंट में इसका पिकअप है वो तो अलग ही है, और इसकी एवरेज भी अच्छी है, और बाकी फीचर्स वगैरह भी सही है, लेकिन इसमें एक डिसएडवांटेज लगती है इसकी स्क्रीन।
हम्म हाँ हम्म हाँ 2014 में तो भाई फिर ये भी स्क्रीन बहुत बड़ी मानी जाती थी इस टाइम पे।
ये वो हाँ।
ये टच नहीं है लेकिन, है ना, एप्पल कार प्ले भी नहीं होगा इसमें, मतलब ऑक्स ब्लूटूथ से ही चलाओ जो चलाना है।
हाँ टच नहीं है, यहाँ से कंट्रोल होती है। ना कुछ नहीं है। हाँ ब्लूटूथ से चलता है।
ठीक है जी, इस तरह के आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं।
हम्म।
यहाँ पर पूरा पैनल दे रखा है इंफोटेनमेंट सिस्टम का, नीचे है एसी का, इसमें एसी की भी स्क्रीन नहीं है, इसी में आता है सब।
हाँ नहीं हाँ इसी में आता है ये देखो।
अच्छा मतलब जो भी कंट्रोल होगा एसी का वो ऊपर होगा। ये देखो भाई ये हो रहा है यहाँ पर, तो इस तरह से।
हाँ।
अच्छा ये कंडीशन कैसी थी जब आपने ली थी गाड़ी?
कंडीशन तो नहीं थी, ये तो हम नहीं करी है, चला चला के रोज ही चलती है ये।
अच्छा जी, तो बंदे ने इतनी सस्ती कैसे बेच दी मतलब यार
पता नहीं मेरे को पापा लाए थे।
भाई साहब 15 लाख रुपए में मायने रखती है चीज़, सेल्टोस क्रेटा नहीं मिलती यार टॉप वेरिएंट उनका भी।
<laughs>
ये भाई बताओ क्या बोलूँ मैं।
और ये ये फॉर्च्यूनर से भी तेज है, मतलब फॉर्च्यूनर मैं ऐसे हम स्कूल से जा रहे थे तो हाईवे नहीं पड़ता सोना गुड़गांव वाला, वहाँ फॉर्च्यूनर और इसकी लग रही थी तो फॉर्च्यूनर से दी थी।
हाँ नो डाउट। हम्म हाँ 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 अच्छा जी।
और गाड़ी एकदम स्टेबल, एक सौ साठ सत्तर अस्सी नब्बे की स्पीड पे थी।
हम्म ये तो है भाई ना, देखो नो डाउट भाई मर्सिडीज में फीचर तो ऑब्वियसली ज़्यादा है फॉर्चूनर से, और प्राइस भी कम है हिसाब से देखा जाए।
हाँ। हम्म।
बाकी यहाँ पर आपको कुछ स्पेस वेस के लिए जगह मिल जाएगी, ये वॉल्यूम के लिए मिल जाएगा।
हाँ।
यहाँ पे कप होल्डर दे रखे हैं, ये है अपना आर्मरेस्ट, इसमें आप सामान सुमान रख सकते हो थोड़ा। इधर आपको डैशबोर्ड मिल जाता है अपना रखने के लिए डॉक्यूमेंट्स।
हम्म।
मेमोरी सीट्स मिलती है ड्राइवर साइड भी, वो देखो दो तीन तीन ड्राइवर साइड है और तीन यहाँ पे है, जो फॉर्चूनर में भाई दूर दूर तक नहीं है, मतलब लेजेंडर में भी नहीं है उनके, सोचो हैं।
हाँ। तीन। हाँ लेजेंडर में तो।
ये यहाँ पे पूरा ये वाला पैनल आप देख सकते हो पावर विंडो के साथ आता है।
हाँ।
एसी कैसा है गाड़ी का भाई?
एसी बहुत अच्छा है।
तगड़ा मज़ेदार, मज़ा आता है।
हाँ। ओ
बाकी ऊपर आपको पूरा लाइट्स का और सनरूफ का कंट्रोल्स मिल जाता है। यहाँ पर जो IRVM है ये भी इलेक्ट्रिक वाला है। इधर आप देख सकते हो विद लाइट मिल जाता है शीशा, एंड सेम उधर की साइड भी विद लाइट आपको शीशा मिल जाएगा। पीछे की बात कर रहे हैं भाई, लग्जरी मिलती है।
स्पेस।
चलो फिर आओ पीछे ही देखते हैं। बाकी सेफ्टी के लिए ये चटकनी वाला भी जो है लॉक का बटन दे रखा है। आओ जी आओ, सेकंड रो में चलते हैं, थोड़ा इसको आगे करना पड़ेगा।
सीट आगे करनी पड़ेगी।
सीट एडजस्ट का ना दोनों साइड, ड्राइवर साइड भी एंड पैसेंजर साइड, यहीं पे ही इलेक्ट्रिकली एडजस्टेड है। ये देखो यहाँ से मैं बटन दबा रहा हूँ और सीट जो है वो आगे हो रही है, और यहीं से ही जो है वो रिक्लाइन भी ऊपर नीचे पीछे हो जाएगी सब जगह। तो भाई साहब देख रहे हो, मतलब जो फॉर्चूनर में चीज़ें आपको नहीं मिलती ना, वो लग्जरी आपको मर्सिडीज़ ऑब्वियसली देगी, और ब्रांड वैल्यू भी फिर मर्सिडीज़ का अलग ही है। अभी थोड़ा मेंटेनेंस की बात करेंगे भाई से, पहले सेकेंड रो का कंफर्ट आपको दिखाऊँ। ये देखो भाई, तो नी रूम भी अच्छा खासा है, लेग रूम भी अच्छा है, अंडर थाई भी ठीक ठाक है, ज़्यादा नहीं अंडर थाई बट अच्छा है। तीन बंदे बैठ जाते हैं पीछे?
ना ना।
नहीं, दो ही है, मतलब दो के लिए बना है।
हाँ दो के लिए आमरेस्ट ऐसे बैठ के ऐसे बैठ जाओ।
पर कप होल्डर नहीं दे रखा है यहाँ पे, कहाँ?
दे रखा है।
ओ ऐसे निकलता है भाई कप होल्डर, ये देखो। तो यहाँ पर आप अपना गिलास व्लास रख सकते हो मस्त एकदम।
हाँ।
पीछे हेडरेस्ट दे रखे है, ट्रे दे रखी है सामान के लिए। सबसे अच्छी चीज़ सनरूफ पीछे भी है इसमें, तो मतलब पीछे वालों को भी दिक्कत नहीं होगी, है ना, एरी एरी सा फील होगा।
हम्म, हाँ।
ये ग्लास खुलता नहीं है, खाली ग्लास ग्लास है ये ऊपर से। ठीक है जी, कुछ और यहाँ पे बताना चाहोगे गाड़ी के बारे में?
कुछ है ही नहीं और पीछे बैठने।
कुछ भी नहीं। <laughs> कंफर्टेबल है मतलब चलाने में बैठने में,
चलाने में बहुत कंफर्टेबल है, आप चला के देख लेना अभी।
मतलब गड्ढों वड्ढों में फील ही नहीं होता।
नॉर्मल गाड़ी की तरह है।
अच्छा डिक्की इसकी दिखाते हैं भाई। ओ तो यहाँ पे जो अपना स्पेयर टायर है ना भाई, वो डिक्की में ही ऊपर दे रखा है, जिसकी वजह से स्पेस ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। तो यहाँ तो एक दो बैग भी नहीं आएंगे ढंग से, है ना।
हम्म। आ जाएंगे ये निकाल के जाओ इसके।
हाँ ये घर रख के जाना पड़ेगा ना।
हाँ इसके ऐसे टायर आते हैं अगर पंचर भी हो जाए साढ़े तीन सौ तीन सौ किलोमीटर में चल जाते हाँ।
अच्छा ये रन फ्लैट ही है क्या ये भी? ओके, तो अपने BMW में भी वही सीन है कि पंचर हो भी जाए तो कुछ मतलब तीन सौ साढ़े तीन सौ किलोमीटर आप इसको चला सकते हो, इतना फ्लैट नहीं हो जाता पूरा।
हाँ। हाँ।
चलो जी, डिक्की यहाँ पे इलेक्ट्रिक मिलती है, हाथ वाली है, तो ये तो फॉर्चूनर, हाँ ये है।
ना। पंद्रह में कहाँ आती थी लेकिन।
अब इस टाइम पे तो आ रही है मेरे ख्याल नई वाली में।
हाँ इस टाइम में तो पूरी चेंज ही कर दिया शेप।
हाँ चलो जी आओ इंजन दिखाते हैं भाई इसका गाड़ी का एक बार। गाड़ी में आपको भाई 2000 सीसी का जो है वो डीजल इंजन देखने को मिलता है, जो 134 bhp एंड 300 300 एनएम का टॉर्क पूरा।
हाँ।
तो भाई 134 bhp चलाने में आप कह रहे हो पावरफुल है फॉर्चूनर से ज़्यादा।
वो हाँ भरा रखी है फॉर्च्यूनर इससे।
अब क्यों है ऐसा चीज़ वो भाई इसलिए क्योंकि फॉर्चूनर में भले ही आपको 170 80 या 200 bhp का मिलता है, लेकिन उसका जो शेप साइज वेट है वो इससे भाई ज़्यादा है, और ये डायनामिक वाइज भागती ज़्यादा तेज़ इसलिए कम bhp में भी, तो ये फ़ायदा आपको मिल जाता है।
हाँ हाँ। बहुत भागती है।
बाकी
अभी इसे प्लान भी बन रहा है स्टेज वन रिमैप कराने का।
अच्छा करवाओगे ट्यूनिंग वगैरह? हाँ तो करवाओ फिर तो सही है।
हाँ अगले साल पक्का।
एग्जॉस्ट नहीं लगवाओगे?
ना एग्जॉस्ट से सख्त नफरत है।
नहीं फिर हाँ ट्यून करवाओगे।
हाँ।
बाकी ये पूरा इंजन कवर आपको अच्छे से मिलता है देखने को, ताकि नीचे का जो सामान है ना वो ज़्यादा ना दिखेगा नहीं अजीबो गरीब सा। ठीक है भाई बंद कर दो।
हम्म।
अच्छा इस गाड़ी को आप लेने के बाद लगभग चालीस हज़ार किलोमीटर और चला चुके हो, तो नाइट में भी ड्राइव करी होगी गाड़ी।
हाँ। हाँ।
हेडलाइट कैसी है?
बढ़िया।
पर हाँ।
थ्रो पूरा अच्छा दिखता है हाईवे पे अगर आप रात में भी चलाओगे।
हाँ।
चलो जी ठीक है। लास्ट क्वेश्चन पूछना चाहूँगा आपसे इसकी माइलेज से रिलेटेड।
माइलेज
माइलेज तो आप बता, माइलेज कह रहा हूँ सॉरी, मेंटेनेंस से रिलेटेड।
मेंटेनेंस मेंटेन ये यार इसकी हर दस हज़ार पे सर्विस होती है।
मेंटेनेंस क्या खर्चा लेती है? कितने में?
दस हज़ार पे।
बस।
हर दस हज़ार किलोमीटर पे।
अच्छा किलोमीटर कह रहे हो दस हज़ार में हाँ।
हाँ तो सर्विस होती है यार पंद्रह से पंद्रह दस पंद्रह हज़ार की होती है अठारह हज़ार।
ठीक है फिर तो फॉर्चूनर भी नौ दस हज़ार में सर्विस होती है है ना?
हाँ।
उस हिसाब से देखा जाए पंद्रह बीस हज़ार लग्जरी ब्रांड भी मिल रहा है आपको, मेंटेनेंस भी अच्छी है, वहाँ पे कस्टमर सपोर्ट भी अच्छा मिलता होगा पूरा, है ना?
हाँ।
मर्सिडीज़ में एक जाके अलग ही फील आती है, टोयोटा से तो अच्छी होगी ऑब्वियसली।
हाँ।
इसमें भी लाइट वो है क्या वॉशर, ये चलता है, ये चलाना एक बार।
हाँ। हाँ चलता है।
तो जैसे अपना भैया विंडशील्ड का वाइपर मिलता है, वैसे यहाँ पर वॉशर मिलता है हेडलाइट को, जैसे हेडलाइट पे कुछ लग जाए ये खुलता है और इसमें से ऐसे पानी की पिचकारी निकलती है। वाइपर से देखो नहीं चल रहा, हाँ यहाँ से खुला है, ओ ख़राब हो गया ये।
चला।
ये देखो भाई खुला तो सही है बट नीचे की तरफ पानी आ रहा है।
खराब हो गया?
फिर से करना है एक बार, वो देखो नीचे से पानी जा रहा है ना, वो ख़राब है, बंद हो गया वो लग रहा है।
खराब हो। हाँ।
इधर का खुल रहा है नहीं, इधर का भी नहीं खुल रहा। तो वैसे ही इसमें भी मिलता है आपको, और पुरानी फॉर्च्यूनर में भी मिलता था 2014-15 में।
हाँ।
तो ये था भाई mercedes GLA 200 diesel engine का जो एक Ownership review, कैसे जो इसके गाड़ी के ओनर है उन्होंने भाई 40-45 लाख की गाड़ी को सिर्फ 15 लाख में खरीद लिया सेल्टोस के रेट में। थैंक यू सो मच भाई आने के लिए। आपका भी चैनल वैनल है कोई, हाथ मिला लो फिर, नहीं है तो। <laughs> बाकी यार आप भी अपनी गाड़ी का रिव्यू करवाना चाहते हो तो हमें ईमेल कर सकते हो या डिस्क्रिप्शन में दिए गए गूगल फॉर्म को भर सकते हो, हम आपको भी कॉन्टैक्ट करेंगे और फिर आप भी अपनी गाड़ी ला के रिव्यू करवा पाओगे। मिलते हैं जी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.